नमस्कार साथियों, आप सभी का चैनल आर के वन ज़ीरो फाइव में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात कर रहे थे समोच्च रेखाओं के उच्चावच निरूपण की और इसमें महत्वपूर्ण अपना टॉपिक है कौन सा? समान ढाल। तो आप देखिए समान ढाल आप सभी परिचित हैं कि एक ऐसा ढाल जो एक ही एंगल के अंदर लगातार गिरे तो उसको अपने क्या कहेंगे? समान ढाल। तो अब देखिए, जब किसी सतह का झुकाव लगातार एक समान रहता है तो उसे समान ढाल कहते हैं या सम ढाल कहते हैं। समान ढाल को प्रदर्शित करने के लिए समोच्च रेखाएँ समान दूरी के अंतराल पर खींची जाती है। तो इसमें समोच्च रेखाएँ जो होगी वो क्या है? बराबर, यानी कि समान अंतराल पर होगी, ठीक है। तो इसमें अंतराल अपने किस प्रकार बनाएँगे और इसका निरूपण किस प्रकार से करेंगे देखते हैं। इससे पहले के वीडियो में हमने यहाँ वी शेप वैली जो है बना ली थी और अब अपने यहाँ पर समान ढाल, ठीक है, तो ये बनाने वाले हैं। आप देखेंगे कि इसमें यहाँ पर पहले से ही एक बॉक्स बना हुआ है। इसकी जो लंबाई बताता हूँ बारह सेमी, ये आठ सेमी, इसको मैंने तीन छः पे निशान लगाया और फिर हाफ हाफ सेमी पर इसको निशान लगा दिया, तो ये डिवाइडेशन हो चुका है। आप भी लगभग ये आठ दस बनाकर तैयार रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ए और बी, ठीक है, इसमें अपने पेन जो है वो ग्रीन यूज कर लेते हैं। अब देखिए आप यहाँ पर जो है वो समान दूरी के अंतराल पर समोच्च रेखाएँ बनाई जाएगी। आप यहाँ पर जो है ऊंचाई लिख सकते हो जीरो, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, ये क्या है, मीटर है। अब आप इसमें जैसे मान लो यहाँ समोच्च रेखाएँ बनानी है और समान दूरी के अंतराल पर होनी चाहिए, तो इसके लिए थोड़ा सा आप इसकी सहायता ले ही लेना। जैसे कि आपने यहाँ पर कितनी लाइनें दिखानी है, आठ है तो अपने को कितना स्लोप दिखाना है, तो मान लीजिए कोई भी गैप रखिएगा, शुरुआती गैप में कोई दिक्कत नहीं है, जीरो से मिलाना, ठीक है, मिलाना ना मिलाना आपकी मर्जी। लेकिन यहाँ पर एक बार जब आपने स्केल रख के यहाँ पर अगर आपने पॉइंट लगा दिए, जैसे मान लो, ठीक है, ये एक सेमी पर, फिर दो सेमी पर, फिर तीन सेमी पर, फिर चार सेमी पर, फिर पाँच सेमी पर, फिर छः सेमी पर। क्यों पॉइंट लगाए हैं? क्योंकि हमने समोच्च रेखाएँ बनानी है। तो पहली समोच्च रेखा इस प्रकार से फ्री हैंड से इस प्रकार ले जाना, दूसरी समोच्च रेखा इस प्रकार से, तीसरी ये देखिए इस प्रकार से, चौथी इस प्रकार से, पांचवी इस प्रकार से, छठी, रेखाएँ कहीं पर भी चली जाए, लेकिन जब इस ए बी रेखा को ये काटती है, वहाँ पर बिल्कुल गैप क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। वैसे अगर आप इसको यहाँ के बजाय थोड़ा सा यहाँ से लेकर आते तो बेटर रहता, ठीक है, ये भी चल जाता, लेकिन मैं इसको बाई चांस आगे ले गया, लेकिन हमें तो बराबर दूरी पे काटना ये चाहिए, तो मैंने इसको यहाँ से ही वापस मोड़ा, लेकिन अपने को ए बी रेखा पे क्या है, बराबर दूरियाँ मिल चुकी हैं। तो आप भी फ्री हैंड से जो है किसी भी प्रकार से लाइन लेकर आएँ, लेकिन ए बी रेखा पर क्या है, ये बराबर दूरी पे डॉट लगने चाहिए। अगर ठीक है, ये ध्यान रखना कि आप इस लास्ट लाइन को यहाँ से ही मोड़कर यहाँ से वापस ले जाएँगे, ठीक है। अब इस इनको जो है वो गिराना है, ठीक है, तो इनका गिराना है, लेकिन इससे पहले अपने को इनका मान पता होना चाहिए। अपने को पता है कि ढाल जो है वो इस प्रकार से, देखिए आप ऊपर से देखेंगे तो ये ढाल इस प्रकार से बन रहा है, ठीक है, इस तरफ से इस तरफ को बन रहा है, ठीक है, इस तरफ से यूँ बन रहा है। क्यों? क्योंकि जो है यहाँ पर जो है अपने लिखने वाले हैं जैसे छः सौ, ये क्या है? पाँच सौ, ये है चार सौ, ये है तीन सौ, ये दो सौ और ये सौ। तो इनका मान जो है हमने लिख दिया है मीटर के अंदर, ठीक है। इन रेखाओं को वहीं पर जाकर आपने रोकना है जहाँ से ये, जहाँ पर इनका मान मिलता है, तो निरूपण हो जाएगा। जैसे मान लीजिए इसको यहाँ से गिराया, कलर अपने थोड़ा चेंज कर लेते हैं। अब देखिए आप इसको यहाँ से गिराया, कहाँ तक, 600 तक गिराना है, तो आप इसको 600 तक यहीं पर रोक लेंगे, कहाँ पर, यहाँ तक। इसके बाद में देखिए आपने इसको गिराना है, 500 का मान है ना, तो 500 की रेखा तक गिराना है, तो यहाँ 500 तक की रेखा तक आप इसे गिरा देंगे। फिर इसे आप 400 की रेखा तक गिरा देंगे, ठीक है। खंडित रेखा के रूप में बनाना आप विकर्णों को। अब इसके बाद में इसका मान क्या है, आ, ये तीन सौ, तीन सौ तक गिरा देना। इसके बाद में इसका मान जो है वो है 200, तो यहाँ तक आएगा, ठीक है। और इसका मान जो है यहाँ से 100 आने वाला है। इस प्रकार से ये हो जाएगा। तो इसमें एक ध्यान रखना, ये थोड़ा गलती से इधर लग गया था, कोई बात नहीं। अपने जब अब देखिए इसका निरूपण करना है तो यहाँ से आपने इस लास्ट हिस्से को 600 वाले को, फिर 500 वाले को, फिर 400 वाले को, फिर 300 वाले को, फिर 200 वाले को और फिर 100 वाले को मिला दोगे, ठीक है। अगर कहीं पर अंतर आया है तो वो इसी कारण आया है कि हमने समोच्च रेखाओं को सीधे न बनाकर कुछ थोड़ा बहुत रेखाएँ जो है वो आड़ी टेढ़ी की होगी, ठीक है। लेकिन फिर भी अब देखते हैं अपने, हाँ अगर ये देखेंगे तो अपने बिल्कुल क्या है, इस स्केल की सहायता से अगर रेखा खींच दें तो इस एक रेखा पे ये बिल्कुल सीधी बैठेंगी। ठीक है तो आप क्या है, इस स्केल की सहायता से अगर ये सभी पॉइंट आपके मिल जाएँ तो समझ लेना कि आपने जो है वो समोच्च रेखा के द्वारा जो है समान ढाल को दर्शा दिया है। इस प्रकार से इसे आगे भेज देना, नहीं तो यहाँ से ये सामान्य ढाल गया ही है। ठीक है, लेकिन यहाँ से लेकर ये ढाल क्या है, एक जैसा होगा। अब इसको आप दर्शाने के लिए जो है वो थोड़ा गहरा कर देंगे। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि आपने एक समान ढाल की रचना कर दी है। इसमें थोड़ा ध्यान रखने वाली बात यही रहेगी कि आपके जो ये पॉइंट है ये बिल्कुल समान दूरी पर हो, और दूसरी बात ये कि आपने जो विकिरण गिराए हैं उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी अंतर नहीं आना चाहिए, बिल्कुल सीधे गिरने चाहिए। अगर इनमें अंतर आया तो ये समान ढाल जो है ये नहीं बन पाएगा। ठीक है, तो इसके बाद में जो है अपने असमान ढाल की रचना करते हैं, वो काफ़ी आसान रहेगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।